आपको जरूरी वीडियो के एंडिंग एंडिंग तक पता चल जाएगा तो यह हम जा रहे हैं एरपोर्ट की तरफ शम्शाबाद एरपोर्ट हाइदराबाद का घर से निकलने से पहले बहुत जरूरी होता है आप अपना पास्पोर्ट वीजार टिकैट सब कुछ चेक कर लें जो की और चीजेश भी चेक कर लें अच्छे से ध्यान से की कुछ भूल ना जाया बहुत-बार ऐसा हो जाता है कुछ नो कुछ भूल जाता है तो यह हमने सारी चेक कर ली हैं और फाइनली हम एरपोर्ट पहुंच चुके हैं यह है है हैदरबाद का राजीव गांधी इंटरनाशल एरपोर्ट मुझे काफी एंजाइटी काफी टेंशन हो रही थी क्योंकि मेरा फस्ट इंटरनाशल ट्रिप है इसे पहले मैं औरडी नेपाल जा चुकी इसलिए जल्दी से एरपोर्ट पहुंचना फिर इमिग्रेशन के लिए प्रॉसस यह सारी चीजे मतलब बहुत सारी मेरे दिमाग में टेंशन थी बट सारी फाइनली हमारी हो चुकी है बहुत स्मूदली जाधा रश नहीं था वह इसलिए होगा क्योंकि हम बहुत जल्दी पहुंच गया हमें लगा बहुत ज्यादा टाइम लगेगा बट टाइम नहीं लगा क्योंकि हम बहुत जल्दी आ गये चार घंटे पहले आ गये तो हमारा इमिग्रेशन सब कुछ हो गया अब कितना टाइम हो रहा है टेन फॉर्टी त्री कि देड़ बजे फ्लाइट है तो बहुत टाइम है हमारे पास ऐसी मेरी फेंट टाइम पास करेगे अब यह मेरी मां है जो हम इती जल्दी आ गये थे आप मालम भी नहीं है तो भी तो भी तो अब हम लोग बैठे हैं काफी देर तक बैठे रहेंगे दरी है अन्यम्मी बंभी हो गया इंविग्रेशन हम सब का हो गया हम दोरों पहली बार दा रहे हैं पहला है हमारा तो हम आ गये कॉफी पेने यह मेरा बहुत मैंनेटरी होता जब भी मैं फ्लाइ करती हूं मैं एरपोर्ट और फ्लाइट के अंदर जरूर कॉफी पीती हूं उसका रीजन है मेरा सरदर्द इससे थोड़ा मैं बेटर फ आप देख सकते हो जादा कोई पॉब्लिक नहीं है दीरी दीरी पॉब्लिक आएंगी यहां मैं मम्मा से भी अपनी कॉफी शेयर किया मैंने क्यूंकि यह बहुत जादा है मैं इतना जादा क्वांटिटी में कॉफी नहीं पीती हूं एक नॉर्मल यार आप अपने घर पे भ मुझे एक्जाट्ली नहीं मालम तो इस पर मैं थोड़े मज़े कर रहे हूं बड़ा मज़ा आ रहा है और हमारा हो गया है बोडिंग का टाइम सारी चीजे चेक हो चुकी हैं और हम जा रहे हैं काफी रश है आई तिंक बहुत सारे लोग है जिनका यहां पे हॉल्ट था और उनकी यह सेकंड फ्लाइट है और वो यहां से मतलब हैदरबाद से वो लगब जा रहे हैं तो हमें हमारी सीड भी मिल गई है और बाहर का व्यू भी काफी अच्छा है और देखो यह जो डेस्टिनेशन में जा रहे हूं यह वहां का व्यू है उपर से देखने से सब छोटे में तो आनी रहा है फिर इमिग्रेशन हमारा क्लियर हो चुका है और हमने बैग भी अपना ले लिया और यास फाइनली हम आए हैं तुबाइ मेरी हालत देखो यार ऐसा लग रहा पता नहीं कहां मैं इतनी ना कामम करके आई हूं बहुत टायर्ट फीलिंग कर रहे हूं और यू काफी अच्छा है इट वस वेरी न्यू और गुड एक्सपिरियंस एरपोर्ट पर काफी चीज़े बहुत स्मूधली हो गई हमें एक फ्री में सिम कार्ड भी मिला था वहां पर आप जबी भी आओगे आपको भी मिलेगा और वहां पर दुबाई से आपको मेट्रो की भी फैसलेटी है बट अभी कुछ साधा समझ भी नहीं आया है इसके लिए हम आ गए क्याप बुक करके हम डारेकली जा रहे हैं अपने अपार्टमेंट में और यह आप देख सकते हो ब्यूटिफुल सा व्यू मेरे बालकेनी से यह है जे बी आर काफी अच्छा प्लेस है औ और यहां पर नीचे आप देख सकते हो और टाइम यहां पर काफी पब्लिक आती ही रहती है और यह सुन्दर सा वियू है जो हमें बहुत पसंद आया अब काफी ठक गए हैं तो सो जाएंगे और देन कल बात करते हैं तो गुद मॉर्निंग दुबाई हम फाइनली दुबाई में हैं और कल ऐसा था कि रात को हम काफी लेट पहुंचे थे रात के ग्यारा बजे काफी टाइम लग गया था चीजों के लिए एरपोर्ट पर टाइम लग जाता है जब आप इंडरनाशनल फ्लाई करते हो इमिग्रेशन और तो यह सब मेरे लिए फर्स एक्स्पीरेंस था तो टाइम लगा घर पहुंचते पहुंचते भी टाइम लग गया ट्राफिक भी था तो इसलिए हम आते ही सबसे पहले हम सो गया रेस्ट किया क्योंकि वह हालत में ही नहीं थे यार कि जगेंगे और सुबा अधर सा व्यू दिखता है यार बहुत अच्छा चाहिए अधर तो पॉल्णी एक इस मौर्णी से लोग अ काफी थंड है अवे लगती थंड नहीं है हमें लगता है कि मुझे लगा दुबए में ती थंड नहीं होगी गर्मी होगी पर ट्रस्ट में मेरे नो उस ब्लॉक हो गय इतनी थंड है आपके व्यूंकि अल्टाइम एस ही चल सब्सक्राइब पहले में अगर आप बाहर जाते हो तो हो सकता है कि नॉर्मल जैसे वाट पर ऐसे जा दो तो बहां पर आपको थोड़ी वेदर डिफेंट मिलेगा बट अगर आप मॉल में या कहीं पर भी ऐसे ट्रावल मॉल या आप रूम में हो घर में हो तो एसी वाल टा अगर में रूड़ा बट इसी होता है है हुँँआ कि अगर गेट इन द न मॉनिंग्स में अभी सुदा उट लें की हाबिट तो मोड़ गूं तरम पाली पी रहे हुँँए या अगला मेरा बसा थी थराब है ट्रावलिंग दो अधे बहूत थर्द गे ते पल्लेस बहुत जे भी आप प्लेस है अभी तो मुझे बहुत सारी चीज़े नहीं मालब है आज मेरा फस्ट डे अजब कल तो चले गया कल तो फस्ट डे था बड़ कल तो पहुंचे ही थे रेस्ट करें आज मेरा फस्ट डे मैं बोलूगी आज थोड़ा देखेंगे रिख लेंगे क्या-क्या फ्लेसे से जोई करेंगे